तो गाइस जैसे आप लोगों को बताया क्या बताया था कि urpay का आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे activate करना है। तो सबसे पहले आपको ओपन कर लेना है जो कि urpay है, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा सा वेट करिएगा क्योंकि थोड़ा टाइम लग जाता है खुलने में। तो यहाँ पर आपको अपना फिंगरप्रिंट से या अपना पासपोर्ट से लॉगिन कर लीजिएगा, ठीक है। जो कि हमने फिंगर लगाया था, फिंगर से लॉगिन हो गया। अभी हमारे में देख लीजिए पंद्रह रुपये पंद्रह पैसे हैं। अब activate करने के लिए आपको कार्ड पे क्लिक करना होगा, ठीक है। दूसरे नंबर पे होम के बाजू में आपको जो दिख रहा है कार्ड, इस पे क्लिक करिएगा, ठीक है। फिर उसके बाद में आपको यहाँ पर activate का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है कि inactive, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, activate पे क्लिक करिएगा। तो क्लिक करने के बाद में आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जैसे कि यहाँ पर आ, कार्ड एक्टिवेशन, ठीक है। लेकिन आप कंफ्यूज मत होइएगा, यहाँ पर एक ऑप्शन नहीं दिख रहा है कि कहाँ पर हमें क्लिक करना है। तो यहाँ पर नीचे आपको ट्राई अनदर पे क्लिक करना है, ठीक है। ये देख लीजिए ट्राई अनदर, मेरे उंगली के नीचे देखिए, ठीक है। तो यहाँ इस पर क्लिक करके आपको यहाँ पर अपने कार्ड का सीवीवी नंबर डाल देना है। जैसे कि मैं अपने कार्ड में आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर ये देखिए फोर फोर नाइन, ठीक है। कुछ इस तरीके से आपके कार्ड पे सीवीवी नंबर होगा, ठीक है। तो उसको डाल दीजिएगा। जैसे कि मैं यहाँ पर अपना जो है सीवीवी नंबर डाल देता हूँ फोर फोर और उसके बाद में यहाँ पर नाइन लिख देना है, ठीक है। इसको नाइन लिखते ही यहाँ पर मेरे को activate कर देना है। जैसे कि activate करेगा ना वो ऑटोमेटिक क्या ना activate हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ activate पर क्लिक कर दिया। अब यहाँ पर देख लीजिए thank you, अब यहाँ ओके कर देना होगा, ठीक है। ओके कर देंगे तो यहाँ पर क्या नो डन हो गया आपका, यहाँ पर एकदम सक्सेसफुल हो गया activate, ठीक है। अब आपको पूरा मैसेज मिल जाएगा। अब यहाँ आपको देखने को मिल जाएगा physical कार्ड activate, या ठीक है। यहाँ पर आपको देख लीजिए यहाँ पर activate देखने को मिल रहा है। और अगर कार्ड पे जब क्लिक करेंगे ना तो वहाँ पर आ, क्या ना शो कार्ड इन्फॉर्मेशन, ठीक है। जब इस पर क्लिक करेंगे तो अपना लॉगिन कर लीजिए अपने पासपोर्ट से। मैं फिंगर फिंगर लगा लिया तो यहाँ पर मेरा कार्ड नंबर, बल्लू और सीवीवी नंबर सब पूरा देखने को मिल जा रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि आपको पता होना चाहिए, जैसे आपको कार्ड नंबर चाहिए तो। और यहाँ पर मेरा जो है डिजिटल कार्ड है, ठीक है। यह डिजिटल कार्ड है जो कि मैं ऑलरेडी का मोबाइल से स्कैन करता हूँ। और यहाँ पर मैं ट्रांजैक्शन का भी अपना ऑप्शन ले लेता हूँ और ट्रांजैक्शन भी करता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर मैं अपना होम पेज पर दिखा देता हूँ। यहाँ पंद्रह रुपये पचास पैसे पड़े हुए हैं। और यहाँ पर देख लीजिए मैं जब से चालू किया पूरा ट्रांजैक्शन आया हुआ है, ठीक है।